एक्सेलशी न्यूज भी आप सभी का स्वागत है मैं उर्टिश कुपता दर्श को जैसे कि हम सब जानते कि एक तरव से तप्ती गर्मी तो दूसरी तरव से बिजली और पानी का क्राइसिस जो है हमें जमू शेहर में देखने को मिल रहा है आई जाने की कोशिश करते हैं कि बिजली और पानी किस तरह से परभावित कर रही है हमारे जमू वासियों को सर आपका नम जी मेरा नम चंदन कुपता है और मैं मोती बजार टेडर एस्सेशिशन का परदान हूं सर जिस तरह से हीट वेव यहां पर चल रही है और एडवाइस की जाती है कि हमें जितना हो सके उतना गरों के अंदर रहना चाहिए इन दिनों में क्राइसिस की बात करें तो एक तरव से बिजली के प्रावलम आ रही है दूसी तरह से पानी की सिमस्या आ रही है तो किस तरह से जो है आप लोग सफर कर रहे हैं सर बिजली के कट्स तो हो रहे हैं उसमें नोड़ोट हमें और उसके तहरत हम लोग बजारों के ओल्ड सीटी बजार के एस्सोशेशन के जितने परदान थे न कुछ एक वहां दफ्तर में गे भी थे और वहां जाकर हम नहीं को बोला भी लेकिन अभी तक इन से समला नहीं है इस सिस्टम उसका कारण यह मैं बताता हूं कि जिस तरह से हमारे मीटर्स अपडेट किये गए ना कि स्मार्ट मीटर्स लगा दिये गए हैं अब पूरा यूनिट जाता है कोई चोरी नहीं होती कोई कुछ नहीं होता अब सिंगल केबल भी लगी रही हैं सारे शहर में लेकिन इन्होंने अपना इंफ्रस्ट्रक्चर क्यों नहीं अपडेट किया जैसे कि अगर 200 यूनिट वाला इदर ट्रांसवार्मर लगा उदर 400 को 600 में क्यों नहीं किया तो इनको इन चीज़ों के उपर भी ध्यान देना चाहिए क्योंकि अ मैं आपको सीधे मादियम से बताता हूं अगर 10,000 की इस महले में बिजली की खापत है और इन्होंने अगर ट्रांसवार्मर उस पे दिया ही 2,40 वाला है तो दस हजार को कैसे देगा ही टब हो जाएगा इस गर्मी में सड़ जाएगा फिर एक एक दिन लग जाता उसको रिप करना चाहिए और दूसरी चीज मैं बताता हूं जिस तरह यह गर्मियों के दिन आते हैं पानी का क्राइस शूरू हो जाता है उसकी वज़ा एक मैं आपको पताता हूं यह मैं रहता हूं ओल्ड सीटी में क्योंकि यहां ही मेरी दुकान है ओपर हमारे दर वाटर टैंक नहीं पर हमारी माता हैं बहने बाहर सरकारी नलके से वह पानियां बाल्टियां बरबर कर अंदर ले जाती है क्योंकि ना आने दोने के लिए तो पानी चाहिए ना पीने के लिए तो फिर आजमी बजार से बोतले खरीद लेगा कैमपर ले आएगा पर अगर बात शुरूम जाना ह पानी चाहिए तो इनको इन दो गॉर्मेंट के जो डिपार्टमेंट इनको अपने आप आपस में न को सिस्टम बनाना जाहिए कि भई यह इस समय बिए तो इसी समय पानी चुपड़ा जाए जैसे आप देखना यह कहीं सालों से ऐसा होता रहा है कि जब पानी आएगा तो पानी नहीं तो बड़ी दिक्कत और परेशानी हो रही है इस समय आम जंता को और इस तरह मैं आपके माध्यम से उन अफसरों को भी कहूंगा बहुत काबिल अफसर हैं वह आपस में मीट करें भी एची जलशक्ती विवाग और अपने पीडीडी डिपार्टमेंट कुछ किस नजरी से देखते हैं और किन-किन समस्यों का सामना करना पड़ रहा है देखिए लाइट में इतनी ज्यादा फ्लक्षेशन है कि एसी तो चली नहीं रहाना उसके बाद रात को कट लग जाता है जो अब बच्चे चोटे बच्चे सोएंगे कैसे अब जब लाइट नहीं समस्य आ रही है क्या अपील आप करना चाहते हैंहां गौर्मिट्ट से अपील करती हैं जैसे अभी बिजली के हम बिल प्रॉपर देते हैं एट टाइंट टू टैम देते हैं तो हमें सर्विस ही वैसी चाहिए अब प्राइवेटेशन की बातें हो रही है हो गई है नहीं आजाती है दोसों पे आजाती है उससे क्या होता है इसी ट्रांस्वरम सब जल जाते हैं तो जब यह चीजे जलेगी तो पानी सबसे बज़रूरी चीज़ा आज पीना सबके लिए तो आप समझदार पानी चड़े गया से मोटर जल जाती है तो यह सारी चीजों की दिक्क्ते तो सीटी में हैं चली आप से बात करते हैं आपका नाम अर्शित जैन तो जिस तरह से गर्मी बढ़ रही है गर्मी के कारण कहीं तरह की समस्या भी आ रही है क्या समस्या जो है आप फेस कर रहे हैं जिसकारण हमारी फ्रिजेस के वो पर्फेक्ट लोडेज नहीं आ रही यह सब आ रहे हैं पानी की दिक्कत भी आ जाती है क्योंकि फिर मोटर अगेरा नहीं चल रही है यह सब दिकते आ रही हैं कुछ तो गोवर्मेंट से आप क्या अपील कर रहे हैं तो वह थोड़ा इस मामले में भी थोड़ा अपना देखें कि इसको कैसे सॉल्व किया जा सकता है थोड़ा आएं बीच में थोड़ा देखें क्या कर सकते हैं सर ऐसा है कि यहां पर एक तो बिजली के फ्लक्ट्वेशन बहुत आता है और फ्लक्ट्वेशन के एंबर इस हिसाब से चलती है कि ट्रांसफॉर्मर इनवर्टर और जो इलेक्ट्रिक अप्लाइंसिस हैं उनको बड़ा नुक्सान पहुंच रहा है तो हमारी एक रिक्वेस्ट से कि प्लीज इस मामले में वो ध्यान दे और जो अन्शेडूल कट्स और जो यह लाइट की इतनी ज्यादा फ्लक्ट्वेशन है इसको ठीक करने के लिए जो भी कदम जरूरी है वो उठाए जाए जाए जिस तरह से बिजली की समस्यार यह इससे क्या-क्या जो है एफेक्ट से पढ़ने वाली है उनको तो बिल्कुल वार फुटिंग पर यह चीजों पर ध्यान देना चाहिए कि आम जंता को इसका नुकसान ना पहुंचे यह वो इसे फैक्टिर ना हो तो मेरी रिक्वेस्ट एक ही है कि यह जो अन्शेडूल कट्स है और जो पानी कभी कोई पूरा बूरा देन चाट रहती है अपर जैसे की हीट वेव चल रही है और लोगों को एडवाईज की जाती कि अपने गरों के अंदर जो है उन्हें जादा से जादा समय रहना चाहिए अगर बिचली नहीं होगी तो वो कैसे रहेंगे बिचली पानी हमारी बेसिक नेसस्टी है और गर्मी के मोसम में इन दोनों की रिक्वार्मेंट जो है अधिक बढ़ जाती है और गर्मेंट को ये चाहिए विबा को ये ही चाहिए कि इसकी सुच्चारू सप्लाई जो है लोगों तक पहुंचाए जाए तांकि लोग जो है गर्मी के इस मोसम में राहत मैसूस कर सके फिलाल नितिन कनोत्रा और मुझे यानेगरे तिश कुप्ता को दीजी चाहज़त और आप देखते रहें एक्सेल्चे न्यूज